देखो मानो या ना मानो कुछ चीज़ें छोटी अच्छी लगती है, जैसे कि ये यूनिट unit 4 जो है ना काफ़ी छोटी सी है, इसकी वीडियो की लेंथ देख के पता चल रहा होगा। इसके नोट्स जो है ना जब आप इसको प्रिंट करोगे डबल साइडेड तो डेढ़ पेपर में काम हो जाएगा। तो ये जो हमारी यूनिट फोर्थ है जिसका नाम है Production System. देखो उससे पहले हम इस सब्जेक्ट में देख चुके हैं कि एक बिजनेस क्या होता है, बिजनेस आइडिया क्या होता है, प्रोडक्ट क्या होता है और एक एंटरप्रेन्योर क्या होता है। मतलब हमने सब कुछ देख लिया कि हम बिजनेस के लिए आइडिया कैसे देख सकते हैं, प्रोडक्ट को कैसे ढूंढ सकते हैं, सब कुछ। लेकिन अब बारी है फाइनली उस प्रोडक्ट को बनाने की। तो उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए Production System बनाना पड़ता है, तो वही हम देखने वाले इस फोर्थ यूनिट में। देखेंगे Design of Production System क्या होता है, कैसे हम उसको डिज़ाइन करते हैं, क्या चीज़ होती है Production System, Production System के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। फिर हम देखेंगे PPC क्या होता है, मतलब Production Planning and Control क्या होता है और PPC के स्टेप्स क्या होते हैं। तो सबसे पहले यही देखते हैं Production System होता क्या है। देखो Production System में हम क्या करते हैं, हम कोई भी प्रोडक्ट या फिर सर्विस को जो है प्रोसेस करते हैं। मतलब हमने कोई रॉ मटेरियल लिया, हमने सोचो यार हमने काफ़ी सारे पेपर्स लिए, मैं देखता हूँ यहाँ पर एग्जांपल दिखाने के लिए। तो मान लो हमने पेपर्स लिए, हमको एक बुक बनानी है, तो बुक बनाने के लिए हमें रॉ मटेरियल चाहिए पेपर्स। तो हमने पेपर्स को लिया, फिर उसको हमने इस तरह से प्रिंट करा उस पर, फिर उसको बाइंड करा, तो हमने एक रॉ मटेरियल का यूज़ करके एक फिनिश प्रोडक्ट बना दिया। तो एक फिनिश प्रोडक्ट, एक यूजेबल प्रोडक्ट बनाया हमने, तो ये एक प्रोडक्ट हो गया। या फिर हमने कोई आ, मैन वर्क का यूज़ करके कोई सर्विस प्रोवाइड करी, तो गुड या फिर सर्विस को प्रोड्यूस करना जो है और उसको बनाने के लिए जो भी प्रोसेस यूज़ हो रही है, जो भी ऑपरेशंस यूज़ हो रहा है, वो पूरा Production System हो गया। हमने प्रोड्यूस करा प्रोडक्ट एक रॉ मटेरियल से फिनिश प्रोडक्ट में, तो ये हमारा एक Production System हुआ। तो हमारा Production System का मेन गोल जो होता है वो होता है हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स बनाना, वो भी एफिशिएंटली। मतलब हमें कम से कम खर्चे में एक प्रोडक्ट बनाना है जिसकी क्वालिटी वगैरह सब कुछ अच्छी हो और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बन पाए हमारा। अब देखते हैं Production System को डिज़ाइन कैसे करना है, हमें क्या चीज़ों का ध्यान रखना है हमें जब हम एक Production System सेट कर रहे हैं। तो देखो जब हम Production System बना रहे हैं तो हमारा मेन एम होता है कि हम एफिशिएंट और इफेक्टिव मेथड ढूंढें अपने प्रोडक्ट या फिर सर्विस को बनाने के लिए। मतलब हमें जो है वही है, कम खर्चे में प्रोडक्शन करनी है और कम रिसोर्सेज का यूज़ करना है और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बनाना है ताकि हमारा खर्चा कम आए। तो यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती है। जैसे सबसे पहले तो है कि हमारे पास आ, हमें रिसोर्सेज कौन-कौन से ज़रूरत पड़ेगी, कौन-कौन से रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ेगी प्रोडक्ट को बनाने के लिए। फिर हम ढूंढेंगे बेस्ट तरीका कौन सा है इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए जिसमें हमारा खर्चा कम आए और प्रॉफिट ज़्यादा बने और लेबर वगैरह का भी खर्चा काफ़ी कम आए। तो ओवरऑल हमें इस तरह से देखना है कि प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा रहे और प्रोडक्शन कॉस्ट हमारी कम रहे और कस्टमर की नीड्स भी सेटिस्फाई हो जाए।
तो यहाँ पर इस चीज़ को करने के लिए हमें कुछ चीज़ें करनी पड़ती है, कुछ स्टेप्स हैं एक अच्छे Production System को डिज़ाइन करने के लिए। पहली चीज़ तो ये है, पहले हमें डिटरमाइन करना है प्रोडक्ट या फिर सर्विस हम क्या प्रोड्यूस करने वाले हैं। तो सबसे पहले देखेंगे हमें क्या प्रोड्यूस करना है, उसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, मार्केट की एनालिसिस करेंगे, मार्केट में क्या डिमांड है, फिर कस्टमर्स की रिक्वायरमेंट को जानेंगे क्या-क्या है, और फिर देखेंगे कि और डिज़ायर्ड आउटपुट क्या चाहिए हमारे Production System से। तो हमने देखा यार इस तरह का ना एक स्प्रे चाहिए लोगों को, जिसको हम स्प्रे करें और जो भी इलेक्ट्रिक जितने भी गैजेट्स हैं वो एक बारी में क्लीन हो जाए अच्छे तरीके से। तो हमने ये एक, अ, हमने मार्केट की डिमांड को जाना, तो हमने कस्टमर की रिक्वायरमेंट और डिमांड को जाना। अब हमें, हमने सोचा कि हमारे डिज़ायर्ड आउटपुट क्या चाहिए, हमें चाहिए कि स्प्रे जो कि काफ़ी ईजी टू यूज़ हो, बस खोला और स्प्रे कर दिया, ये हमारा डिज़ायर्ड आउटपुट है। अब इसके बाद हम दूसरी चीज़ करते हैं एनालिसिस दी Production System. अब हमें Production System की एनालिसिस करनी है जिसमें काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ इन्वॉल्व होती है। अ, जैसे कि हमें देखना है कि कौन सी एक्टिविटी किस टाइम पर करनी है और कितना टाइम चाहिए एक एक्टिविटी को करने के लिए और कौन-कौन से रिसोर्सेज की हमें ज़रूरत पड़ेगी। मतलब हमने सब कुछ देख लिया कि हमें, अ, Production System ये बनाना है, लेकिन हमें उसकी एक्टिविटीज़ या ऑपरेशंस को देखना है कि कौन-कौन से हमें चाहिए और कितना टाइम लगेगा उसको और किस सीक्वेंस में करना है। मतलब हमने देखा यार इस तरह का स्प्रे बनाना है। अब ऐसा नहीं है कि हमने, अ, पहले इसकी बॉटल्स बनानी शुरू कर दी, काफ़ी सारी बॉटल्स बना दी और इसका सॉल्यूशन जो है, इसके अंदर जो लिक्विड है वो हम बाद में बना रहे हैं। तो इस तरह से हमें पहले सीक्वेंस देखना है कौन सी एक्टिविटी किस टाइम पर परफॉर्म होगी, कितने टाइम तक परफॉर्म होगी। अब ऐसा नहीं है कि हमने बॉटल्स तो इतनी सारी बना दी और डिमांड देखा काफ़ी कम है और सॉल्यूशन हम उसके अकॉर्डिंग बना रहे हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। मतलब अपने अकॉर्डिंग जो भी प्रोडक्ट है उसके हिसाब से देखना कौन सी एक्टिविटी हमें चाहिए इस Production System और, और कितना टाइम देना और किस सीक्वेंस में उसको यूज़ करना है और कैसे रिसोर्सेज को हमें यूज़ करना है, यूटिलाइज करना है। थर्ड स्टेप में क्या है कि हम देखेंगे हमें कौन-कौन से रिसोर्सेज चाहिए। तो एक प्रोडक्ट, अ, Production System में जो है हम एनालिसिस करेंगे और देखेंगे हमें कौन-कौन से, अ, रॉ मटेरियल चाहिए, कितनी हमें लेबर चाहिए, कौन-कौन से इक्विपमेंट चाहिए और इसके अलावा कौन-कौन से हमें रिसोर्सेज की ज़रूरत है। अब हमने जैसे ये देख लिया हमें सॉल्यूशन बनाना है, तो इस सॉल्यूशन को अगर हमें बनाना है, मान लो एक महीने में हमें दस हज़ार यूनिट्स बनानी है, तो इसके लिए हमें कौन-कौन सी मशीन्स की ज़रूरत पड़ेगी, कितनी हमें लेबर की ज़रूरत पड़ेगी और काफ़ी सारे रिसोर्सेज जो है ट्रांसपोर्टेशन वगैरह का क्या-क्या ज़रूरत पड़ेगी। तो हमने सारी रिक्वायरमेंट्स को जानना है। फिर बाद में हम पूरा लेआउट बनाएंगे Production System का, मतलब पूरा हम ऑर्गेनाइज करेंगे कि हमें किस तरह से कौन सी चीज़ कैसे करनी है। मतलब हमने प्रोडक्ट तो सोच लिया किस तरह से करनी है, अब हम देखेंगे इसको हमें किस लोकेशन पर बनाना है और किस तरीके से बनाना है और फ्लो ऑफ मटेरियल क्या होना चाहिए पूरी प्रोसेस में। मतलब ऐसा है जैसे हमने इसका सॉल्यूशन जो है एक हमने अलग लोकेशन में बना लिया, एक शहर में बना लिया, इसकी बॉटल जो है हम दूसरे शहर में बना रहे हैं, तो हमने देखा कि यार हमने बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्री लगा ली जहाँ पर सॉल्यूशन बन रहा है, इसके अंदर का लिक्विड बन रहा है, और दूसरी लोकेशन दूसरे शहर में बहुत बड़ी स्केल पर इसकी बॉटल्स बन रही है, लेकिन उसमें हमारा नुकसान होगा, इधर से उधर ले जाने में ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा आएगा। तो इससे अच्छा है कि आप दोनों ही लोकेशन पर छोटी छोटी फैक्ट्री लगा लो जिसमें सॉल्यूशन और बॉटल्स दोनों बन रही हो। <clears throat> तो उससे फ़ायदा ये होगा कि हमारे ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा बचेगा। फिर जब हमें हमारी बॉटल्स बन जाएगी, सॉल्यूशन बन जाएगा, तो मशीन आएगी और आराम से भरेगी और पूरा हमारा ये प्रोडक्ट रेडी हो जाएगा और ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा वगैरह बच जाएगा। और इसी तरह हमें इसका पूरा सीक्वेंस देखना है, क्या चीज़ पहले करनी है, क्या चीज़ पहले मैन्युफैक्चर करनी है, फिर उसको आगे कैसे ले जाना है, तो ये पूरा एक सीक्वेंस में देखना है। ये चीज़ हम आगे भी देखने वाले हैं। अब इसके बाद हमें देखना है कि हमारी प्रोडक्शन की कैपेसिटी कितनी है, मतलब हमने देखना है कि मार्केट में इतनी इतनी डिमांड है और क्या हम उतनी डिमांड पर्टिकुलर टाइम में फुलफिल कर पाते हैं या फिर नहीं। मान लो इस सॉल्यूशन की जो है हर हर महीने दस हज़ार यूनिट की ज़रूरत पड़ती है। अब हम देखेंगे हमारे पास जो रिसोर्सेज है, जो हमने अपने इक्विपमेंट्स वगैरह लगा रखे हैं, क्या वो इतने यूनिट्स प्रोड्यूस कर पाते हैं एक महीने में जितनी मार्केट में डिमांड है। अगर नहीं है तो उसको फुलफिल करने की कोशिश करो, उसको और ऑप्टिमाइज़ करने की कोशिश करो ताकि आप उतने रिसोर्सेज में ज़्यादा यूनिट प्रोड्यूस कर पाओ, या फिर अपने इक्विपमेंट्स, अपनी लेबर वगैरह को बढ़ाओ, अपने रिसोर्सेज को बढ़ाओ। अब देखते हैं टाइप्स ऑफ Production System. तो देखा जाए ना मेनली दो टाइप के होते हैं Production System. एक होता है इंटरमिटेंट Production System, एक होता है continuous production system. Intermittent production system के भी फर्दर तीन टाइप्स होते हैं, project production flows, jobbing production flows और batch production flow. Continuous production flows के भी यहाँ पर दो टाइप्स होते हैं फर्दर, तो ये होता है मास प्रोडक्शन फ्लोज और प्रोसेस प्रोडक्शन फ्लोज। तो हम एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम इंटरमिटेंट प्रोडक्शन फ्लो को देखेंगे, इसके बारे में जानेंगे, फिर इसके जो फर्दर तीन टाइप्स हैं उनको देखेंगे। उसके बाद जो हम कंटिन्यूअस प्रोडक्शन फ्लो को देखेंगे, उसके बारे में जानेंगे, ऑब्जेक्टिव्स वगैरह और ये सब चीज़ें देखेंगे, फीचर्स वगैरह देखेंगे और फिर इसके दो टाइप्स को देखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं इंटरमिटेंट प्रोडक्शन फ्लो। तो इंटर इंटरमिटेंट प्रोडक्शन फ्लो जो होता है, Production System जो होता है, उसमें जो है प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं कस्टमर्स के ऑर्डर के अकॉर्डिंग। इसमें कंटिन्यूअस प्रोडक्शन नहीं होती है। मतलब मान लो एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, जैसे टूथपेस्ट है, उसकी 12 महीने ज़रूरत होगी, 12 महीने ज़रूरत होगी लोगों को, तो वो कंटिन्यूअस मैन्युफैक्चर होता है। लेकिन इंटरमिटेंट Production System में वो प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं जो कि कस्टमर्स की नीड्स के अकॉर्डिंग बनाए जाता है, या फिर मार्केट की डिमांड के अकॉर्डिंग बनाए जाते हैं, या फिर कस्टमर स्पेशली बताता है कि भाई मुझे इस तरह का प्रोडक्ट चाहिए, ये ये चीज़ें उसमें होनी चाहिए, उसके अकॉर्डिंग बनाते हैं। इसमें कंटिन्यूअस प्रोडक्शन नहीं चलती रहती कि भाई 12 महीने हर बारह, हर बारह महीने में इतने प्रोडक्शन हम करते जा रहे हैं, इतने यूनिट्स मैन्युफैक्चर करे जा रहे हैं। नहीं, हम देखते हैं कि कस्टमर क्या मांग रहा है, क्या चाहिए उसको, उसके अकॉर्डिंग। अगर कस्टमर कोई आ ही नहीं रहा है तो हम कुछ मैन्युफैक्चर नहीं करेंगे, और कस्टमर ज़्यादा चीज़ों की डिमांड कर रहा है तो हम ज़्यादा चीज़ें मैन्युफैक्चर करेंगे। तो बेसिकली जो होता है इसमें स्मॉल स्केल में प्रोडक्शन होता है और इसमें जो प्रोडक्ट्स होता है उसका डिज़ाइन जो है चेंज होता रहता है कस्टमर की डिमांड के अकॉर्डिंग, उसके ऑर्डर के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर सिस्टम जो होता है पूरा फ्लेक्सिबल होता है। मतलब मान लो अगर टेलर का एग्जांपल लिया जाए, टेलर आता है, नहीं यहाँ पर मैं एक सुनार का एग्जांपल लेता हूँ। जैसे कि सुनार के पास अगर कोई कस्टमर आता है तो सुनार ये नहीं है कि बारह महीने वो आ, मान लो हर महीने वो दस हज़ार गोल्ड चेन बनाया जा रहा है, ऐसा नहीं है। हर महीने वो दस हज़ार गोल्ड चेन नहीं बनाएगा। वो देखेगा कस्टमर को क्या चाहिए। कस्टमर ने बोला मुझे एक गोल्ड रिंग चाहिए जिसमें मेरा नाम लिखा हो, मेरी गर्लफ्रेंड का नाम लिखा हो, तो वो उस तरह की चीज़ बना कर देगा। और फिर दूसरा कस्टमर आया, उसने बोला कि यार हमें दस चेन चाहिए, बिल्कुल सेम चाहिए, इतनी मोटी चाहिए और इस तरह का डिज़ाइन चाहिए, तो सुनार उस तरह की चीज़ बना कर देगा। तो उसका जो सिस्टम है ना वो पूरा फ्लेक्सिबल है। किसी को रिंग चाहिए और रिंग बना रहा है, चेन चाहिए चेन दे रहा है, किसी को चेन लंबी चाहिए और लंबी बना कर दे रहा है, छोटी चाहिए छोटी बना कर दे रहा है। तो पूरा सिस्टम फ्लेक्सिबल है, कस्टमर की ऑर्डर के अकॉर्डिंग, कस्टमर की नीड्स के अकॉर्डिंग जो है चीज़ें मैन्युफैक्चर कर रहा है। इसी तरह एक टेलर हुआ, अब ऐसा नहीं है टेलर बारह महीने हमेशा जो है मान लो दस हज़ार पैंट्स मैन्युफैक्चर कर रहा है, ऐसा नहीं है। टेलर के पास जाओगे, टेलर को आप बोलोगे कि मुझे पैंट चाहिए, वो पैंट बना कर देगा। शर्ट बोलोगे शर्ट बना कर देगा। उससे बोलोगे मुझे छपरी स्टाइल में पैंट चाहिए, फटी हुई चाहिए, नीचे से टाइट और ऊंची चाहिए, वो वैसी बना कर देगा। जैसी डिमांड होगी टेलर आपको वैसा बना कर देगा। तो टेलर का भी जो सिस्टम होता है ना वो पूरा फ्लेक्सिबल होता है और कस्टमर्स की नीड के अकॉर्डिंग वो चीज़ें मैन्युफैक्चर करके देता है। और इसमें सीक्वेंस ऑफ ऑपरेशन चेंज होते रहते हैं। मतलब आपको, आपने कोई टेलर के पास गया, आपने कोई कप, आ, कोई क्लोथिंग का डिज़ाइन बताया कि भाई मुझे इस तरह के कपड़े चाहिए, हो सकता है उसमें स्टिचिंग जो है पहले हो रही है, बाद में उसकी कटिंग हो रही है। फिर बाद में आपका ऑर्डर आया, उसमें आपने कोई और ड्रेस बताई, उसमें क्या हो रहा है, उसमें पहले कटिंग हो रही है, बाद में स्टिचिंग हो रही है। तो इस तरह से सीक्वेंस जो है ऑपरेशंस के एक प्रोडक्ट को बनाने के लिए वो चेंज हो सकते हैं। अब कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर फीचर्स लिखने को आ जाए एग्जाम में इंटरमिटेंट Production System के, तो आप ये लिख सकते हो। देखो प्रोडक्शन फ्लो जो होता है वो कंटिन्यूअस नहीं होता है, ये हमने देख लिया। कंटिन्यूअसली एक चीज़ मैन्युफैक्चर नहीं हो रही है, ब्रेक ले लेके जैसा कस्टमर्स को चाहिए, कैसी कस्टमर की डिमांड है, उस हिसाब से चीज़ें चलती है। यहाँ पर wide variety of product produce होते हैं। जैसे मैंने एक सुनार का एग्जांपल दिया आपको, एक टेलर का एग्जांपल दिया, अलग-अलग तरह की चीज़ें यहाँ पर बनाते हैं। ऐसा नहीं है कि सेम चीज़ बनाए जा रहे हैं बनाए जा रहे हैं। यहाँ पर स्मॉल वॉल्यूम पर प्रोडक्शन होती है, जैसे मैंने सुनार और आपको टेलर का एग्जाम्पल दिया है। <clears throat> यहाँ पर जनरल पर्पस मशीन्स यूज होती है। जैसे टेलर का एग्जांपल कितना अच्छा है, उसके पास सिलाई मशीन है, वो एक मशीन जो है उसकी जनरल पर्पस मशीन है, उसी से ही वो पैंट बना रहा है, उसी से ही शर्ट बना रहा है, उसी से ही क्या बना रहा है, उसी से ही उसी से ही उसी से ही और क्या बना सकता है टेलर, और क्या बनाता है मेरे दिमाग में नहीं आ रहा, तो कुछ भी बना सकता है। मतलब जनरल पर्पस मशीन होती है, ऐसा नहीं है कि वो मशीन सिर्फ पैंट ही बना कर देगी और कुछ बना ही नहीं सकती। तो यहाँ पर इस Production System, Production System में जनरल पर्पस मशीन यूज़ होती है। सीक्वेंस ऑफ ऑपरेशन जो है वो चेंज होते रहते हैं डिज़ाइन के अकॉर्डिंग। ये मैंने बता दिया ना, पहले स्टिचिंग होगी बाद में कटिंग होगी, या फिर किसी ऐसी ड्रेस है जिसमें कटिंग पहले हो रही है बाद में स्टिचिंग हो रही है। होता है ऐसे कपड़े, तो मैं नहीं पता, मैं कह रहा हूँ ना, होता है तो होता है। और बाद में होता है और क्वांटिटी, साइज और शेप के अकॉर्डिंग जो है प्रोडक्ट बनते हैं। जैसे कस्टमर बोलता है कि मुझे इस साइज़ का शर्ट चाहिए, इस साइज़ की शर्ट चाहिए, इस शेप की शर्ट चाहिए, इस डिज़ाइन की शर्ट चाहिए, तो प्रोडक्ट उसके अकॉर्डिंग बनते रहते हैं। तो ये सब चीज़ें इसमें होती हैं। अब इसके ना मेनली तीन टाइप्स होते हैं इंटरमिटेंट Production System के। सबसे पहला होता है प्रोजेक्ट प्रोडक्शन फ्लो। तो इस टाइप के Production System में क्या होता है, प्रोडक्ट्स जो बनाए जाते हैं ना वो काफ़ी यूनिक होता है और मतलब हर बार नए प्रोडक्ट्स मिलते हैं। मतलब कस्टमर जो आता है वो बोलता है कि भाई मुझे ये चाहिए, वो हर बार नई चीज़ बताता है और बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं। जैसे कि यहाँ पर हो गया कोई नई गाड़ी का मॉडल बनाने के लिए आ गया कस्टमर, मुझे इस तरह की गाड़ी बना कर दो, या फिर कोई आ गया कि मुझे ये बिल्डिंग बनानी है, ये बिल्डिंग बनवानी है, तो उसके लिए बिल्डिंग बनानी पड़ती है। और इस तरह से हो सकता है कोई बड़े से मॉल बनाना हो, इस तरह के बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स जो आते हैं ना उसमें काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ें होती है, काफ़ी बड़ी-बड़ी चीज़ें होती है, तो इसलिए इनकी क्वांटिटी तो कम होती है, लेकिन ये चीज़ें काफ़ी कॉम्प्लेक्स होती है, काफ़ी बड़े प्रोडक्ट्स होते हैं, बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं। तो यहाँ पर अमाउंट वगैरह पहले फिक्स हो जाती है कि इतने पैसों में तुम हमें ये चीज़ बना कर दोगे और इतने तक हमें ये चीज़ चाहिए। तो ऐसे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स जो दिए जाते हैं ना वो प्रोजेक्ट प्रोडक्शन फ्लो होते हैं। जैसे कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का एग्जांपल ले लो, एक इंजीनियर के पास गए कि हमें ये इस तरह की एप्लीकेशन चाहिए, उन्होंने बहुत बड़ी चीज़ें बता दी, ये होना चाहिए, पूरा चीज़ें बता दी, जैसे कि सोशल मीडिया एप्लीकेशन बता दी कि हमें इस तरह की एप्लीकेशन चाहिए। तो इस तरह के प्रोजेक्ट्स पर जो है काम करना पड़ता है और कस्टमर की नीड के अकॉर्डिंग बनते रहते हैं। लेकिन हर बार जो प्रोडक्ट्स बनते हैं वो पूरे यूनिक बनते हैं और हो सकता है कि हर बार अलग ही बने और एक बार ही वो मैन्युफैक्चर हो, इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो अगला जो होता है जॉबिंग प्रोडक्शन फ्लो, इसमें क्या होता है, जैसे प्रोजेक्ट ऊपर हमने देखा था प्रोजेक्ट प्रोडक्शन फ्लो, उसमें तो बड़े-बड़े प्रोजेक्ट और कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स मिलते रहे, लेकिन इसमें क्या होता है कस्टमर्स की जो है स्मॉल क्वांटिटीज़ में प्रोडक्ट्स की डिमांड करता है, वो अपने डिज़ाइन बताता है कि किस आ, किस तरह का उसको चाहिए, कस्टमाइजेशन बताता है, इस, इस तरह की चीज़ें हमें चाहिए वो बना कर देता है। जैसे कि कारपेंटर का एग्जाम्पल ले सकते हो, वो फर्नीचर बना कर देता है, जैसे कि कस्टमर की डिमांड होती है। कस्टमर ने बोला कि भाई हमें फर्नीचर बनवाना है, हमें डाइनिंग टेबल बनवानी है जिसमें इस तरह का डिज़ाइन हो, इतनी बड़ी हो, तो वो उस तरह की यहाँ पर बना कर देगा। जैसे कि टेलर का एग्जांपल लिया, टेलर को जैसे बताओगे वो इस तरह से प्रोडक्शन करके देगा कि भाई हमें दस पैंट्स चाहिए ऐसी जिसमें इस तरह की पॉकेट्स हो, बड़ी बड़ी पॉकेट्स हो, बीच में से फटी हुई हो, नीचे से टाइट हो और ऊंची हो, तो पूरे हमें छपरी लुक वाली दस पीस चाहिए पैंट के। तो इस तरह से जो आ, कस्टमर्स की नीड होगी उसके अकॉर्डिंग बना कर देता है। तो कस्टमर आएगा तो ये बना कर देंगे, हो सकता है कस्टमर ना आए तो ये रह जाएंगे कुछ ना बनाने से। इस तरह का सिस्टम होता है। इसके बाद होता है बैच प्रोडक्शन फ्लो। तो इसमें क्या होता है, इसमें स्मॉल बैचेस में प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करे जाते हैं, बनाए जाते हैं, लिमिटेड क्वांटिटी होती है और स्पेसिफिक डिज़ाइन होता है। तो यहाँ पर एग्जांपल के लिए मैं बता दूं, जैसे टी शर्ट है, मान लो हमें टी शर्ट बनानी है तो टी शर्ट के अलग अलग डिज़ाइन होता है, अलग अलग साइज़ होता है। अब ऐसा तो है नहीं कि हमने मैन्युफैक्चर करे जा रहे हैं same T shirt same size की सेम डिज़ाइन की, तो ऐसा तो है नहीं हमेशा सेम ही टी शर्ट चलती रहेगी सेम ही साइज़ की। इसमें बैचेस होता है कि भाई हम जो है पहले सौ टी शर्ट बनेगी इस इस डिज़ाइन की और इस साइज़ की, उसके बाद 200 टी शर्ट बनेगी अलग साइज़ की और अलग डिज़ाइन की। तो इस तरह से डिज़ाइन के अकॉर्डिंग जो है और साइज़ के अकॉर्डिंग जो है लिमिटेड क्वांटिटीज़ बैचेस में बनती है। पहले एम साइज़ की टी शर्ट बनेगी, फिर 200 टी शर्ट जो है एल साइज़ की बनेगी, और फिर उसके बाद जो है हमने डिज़ाइन बदल दिया, फिर हमने डिज़ाइन चेंज कर दिया, फिर इस डिज़ाइन की हमें 50 टी शर्ट बनानी है एम साइज़ में। तो क्वांटिटीज़ जो है fix quantities, fix design, fix specifications के साथ जो है आ, कुछ लिमिटेड क्वांटिटीज़ क्वांटिटीज़ एक साथ मैन्युफैक्चर करी जाती है, एक साथ बनाई जाती है। जैसे कि टी शर्ट का एग्जांपल लिया हमने। इसी तरह होगी कुकीज़, एक पर्टिकुलर रेसिपी की हमने भाई आ, मीठे मीठे कुकीज़ बनाने हैं और उसकी ये रेसिपी है, तो हमने मान लो हज़ार इसकी कुकीज़ की क्वांटिटी बना दी, हज़ार क्वांटिटीज़ एक साथ बना दी। फिर उसके बाद हम देखेंगे रेसिपी चेंज करनी है या फिर और प्रोडक्शन करनी है या फिर नहीं, मतलब एक साथ जो है क्वांटिटीज़ में हम प्रोडक्शन करते हैं। अब देखो इसके बाद आता है कंटिन्यूअस Production System. इस Production System में जो है ना कस कंटिन्यूअसली प्रोडक्ट हमारे बनते रहते हैं, बनते रहते हैं बिना किसी रुकावट के। कोई ऐसा नहीं है कि भाई कस्टमर्स की डिमांड नहीं है या फिर कस्टमर जो है अलग चीज़ चाह रहा है, ऐसा नहीं है। यहाँ पर जो चीज़ है वो वैसी बनती रहेगी, हमेशा वही बनती रहेगी, उतने क्वांटिटी में बनती रहेगी। हो सकता है डिमांड के हिसाब से क्वांटिटी चेंज हो जाए, वो अलग चीज़ है। तो यहाँ पर प्रोडक्शन जो होती है वो काफ़ी लार्ज स्केल पर होती है, इतनी ज़्यादा स्केल पर होती है, पहले से बना कर रख लेते हैं कि जब कस्टमर की डिमांड होगी हम सप्लाई कर देंगे। तो ये पहले से डिमांड को जान लेता है पूरी रिसर्च के साथ और पहले बना कर स्टॉक इकट्ठा करते रहते हैं और बनाते ही रहते हैं। और यहाँ पर जो इनपुट और आउटपुट होता है ना स्टैंडर्डाइज्ड होता है और वो चेंज नहीं होता, मतलब उनको पता रहता है कि हमें ये ये रॉ मटेरियल यूज़ करना है और आउटपुट में हमें ये बना कर देना है। तो ये पहले से फिक्स होता है, वो चेंज नहीं होता है।
और इसको बनाने की प्रोसेस जो है, जो सीक्वेंस है, वो भी पहले से फिक्स रहता है, वो कुछ चेंज नहीं होता। मतलब यहाँ पर कुछ चेंज होता ही नहीं है। यहाँ पर जो रॉ मटेरियल यूज़ हो रहा है, जो प्रोसेस है, जो सीक्वेंस है बनाने का और कितनी यूनिट बननी है, ये सब पहले से डिसाइड होता है और कंटिन्यूसली प्रोडक्शन होता रहता है। तो यहाँ पर इसका एग्जांपल मैं आपको दिखाऊं तो जैसे कि आ, पेट्रोल है तो क्रूड ऑयल से जो है बाकी पेट्रोल, जैसे क्रूड ऑयल से हमने पेट्रोल वगैरह बनाया या फिर और बाकी जो लार्ज स्केल पर ग्लोबली डिमांड है वो चीज़ हम बना रहे हैं, फ्यूल की डिमांड है तो उसको मैन्युफैक्चर करे जा रहा है, उसको प्रोड्यूस करे जा रहा है। या फिर जैसे मान लो अब गर्मियाँ आने वाली है, समर्स आने वाली है, तो यहाँ पर कोल्ड ड्रिंक्स जो है वो मैन्युफैक्चर जो है पहले होकर हो चुकी है, मतलब उन्होंने पहले मैन्युफैक्चर कर ली और अपने स्टॉक में रख रखी है। जैसे कोल्ड ड्रिंक है तो वो उनको पता है कि गर्मियों में बिकेगी, सर्दियों में भी बिकेगी, तो वो अपना मैन्युफैक्चर करते रहता है, करते रहता है कंटिन्यूसली, क्योंकि उनको पता है डिमांड रहेगी। ऐसे टूथपेस्ट है, टूथपेस्ट जो है लोग यूज़ करेंगे तो उसकी मैन्युफैक्चर वो करते रहेंगे। ऐसा नहीं है कि कस्टमर बोलेगा कि मान लो कस्टमर आज उठा, उसने बोला कि अब से मैं एक टूथपेस्ट जो है रेड कलर में नहीं ग्रीन कलर का यूज़ करूँगा, ऐसा नहीं है। वो टूथपेस्ट जो यूज़ कर रहा है, जैसा यूज़ कर रहा है, अक्सर वो वैसा यूज़ करता रहेगा। तो इसलिए प्रोडक्शन जो है उसकी कंटिन्यूसली चलती रहती है, ज़्यादा कुछ चेंजेस होते नहीं है। तो इसलिए जो आउटपुट है, क्वांटिटी वगैरह है, ये सब पहले से फिक्स रहती है और उसके अकॉर्डिंग कंटिन्यूसली चीज़ें चलती रहती है। अब इसके ना कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर फीचर्स देखें तो ये होता है कंटिन्यूअस Production System के कि यहाँ पर प्रोडक्शन कंटिन्यूअस होती है, कोई रुकावट नहीं होती, चाहे वो किसी भी चीज़ की हो, डिमांड की हो या फिर कस्टमर बोल रहा है कि मुझे दिखने में अच्छा चाहिए प्रोडक्ट, ऐसा कुछ नहीं होता यहाँ पर। और यहाँ पर प्रोडक्ट हमेशा सेम रहता है। जैसे हमने देखा था कि पीछे वाले जो हमारा Production System था उसमें सुनार जो है कभी रिंग बना रहा है, कभी गोल्ड चेन बना रहा है, तो यहाँ पर जो है प्रोडक्ट सेम है। यहाँ पर टूथपेस्ट बन रहा है तो टूथपेस्ट बनता ही रहेगा हमेशा। तो यहाँ पर चीज़ें कुछ इस तरह की रहती है। क्वालिटी जो है पहले से प्री डिटरमाइंड रहती है और उसको मेंटेन करते रहते हैं पूरी थ्रू आउट द प्रोसेस. और यहाँ पर प्रोडक्ट जो है एडवांस में बनाकर रख लिए जाते हैं। जैसे कि हमने रिसर्च करी तो उसके अकॉर्डिंग पहले से उतनी क्वांटिटीज़ वगैरह पहले से बनाकर रख ली जाती है। यहाँ पर जो स्टैंडर्डाइज्ड शेड्यूल्स होते हैं, इंस्ट्रक्शन होते हैं, वो फिक्स रहते हैं, मतलब शेड्यूल्स वगैरह पहले से फिक्स रहते हैं, इंस्ट्रक्शन वगैरह सब वैसे ही रहते हैं, कुछ चेंज नहीं होती है। इसके ना मेनली टू टाइप्स होता है कंटिन्यूअस Production System के। तो मास प्रोडक्शन फ्लोज जो होता है, पहला जो इसका फर्दर टाइप है कंटिन्यूअस प्रोडक्शन फ्लो का, तो यहाँ पर प्रोडक्शन प्रोडक्ट्स जो बनाए जाते हैं ना, प्रोडक्शन जो होती है वो लार्ज क्वांटिटी में होती है और स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट होता है, मतलब वो प्रोडक्ट होते हैं जो यूज़ होने ही हैं, जो स्टैंडर्ड प्रोडक्ट्स हैं। तो यहाँ पर कंटिन्यूसली प्रोडक्शन इनकी होती रहती है लार्ज वॉल्यूम पर और स्पेशल मशीन यूज़ करी जाती है। काफ़ी बार इनको स्टॉक में रखा जाता है ताकि नीड्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर डिलीवर कर दिया जाए, जैसे कि डिमांड होती है। जैसे कि थाउजेंड्स ऑफ कार्स प्रोड्यूस करना।
या फिर हज़ारों पैक्ड फूड यहाँ पर मैन्युफैक्चर करना, तो जिनकी ज़रूरत है, जैसे खाने की ज़रूरत है, ये खाना तो ख़रीदा ही जाएगा, तो इनको बड़ी स्केल पर बड़ी क्वांटिटी पर ऐसा ही जैसे इन्होंने पहले सेट कर रखा वो चीज़ वैसे की वैसी मैन्युफैक्चर करते रहते हैं बिना किसी चेंजेस के साथ। और प्रोसेस प्रोडक्शन फ्लो जो होता है, इसमें क्या होता है, यहाँ पर स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर जो प्रोडक्शन होती है वो काफ़ी सारे स्टेप्स में डिवाइडेड होती है और उन स्टेप्स का यूज़ करके स्पेशल मशीन का यूज़ करके हम और फर्दर प्रोडक्ट्स बना देते हैं। मतलब इसमें प्रोसेस में काफ़ी सारी बीच में और भी प्रोसेसेस होती है, जैसे कि क्रूड ऑयल को रिफाइन करके पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स बनाना या फिर केमिकल्स प्रोड्यूस करना या फिर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना। तो बीच में काफ़ी सारे प्रोसेस होती है, उनका यूज़ करके प्रोडक्ट को जो है और बनाया जाता है। अब देखो इस यूनिट के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं मिलेंगे, हमारे कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर मैंने पिन कर रखे हैं, वहाँ पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। और इसका पासवर्ड ये है, ये आप पासवर्ड डाल सकते हो। जब आप डाउनलोड करोगे उसके नीचे दिख जाएगा, कॉपी पेस्ट कर सकते हो पासवर्ड को। अब देखते हैं Production Planning एंड Control. तो यहाँ पर प्रोडक्शन को कैसे प्लान करना चाहिए, कैसे कंट्रोल करना चाहिए वो देखते हैं। इसको बोलते हैं प्यार से, बहुत ही प्यार से बोलते हैं PPC, मतलब Production Planning एंड Control. ये एक प्रोसेस होती है मैन्युफैक्चरिंग में, हम इस प्रोसेस को यूज़ करते हैं ताकि हम इंश्योर कर पाए जो हमारा प्रोडक्ट बन रहा है वो एफिशिएंटली बन रहा है और टाइम पर बन रहा है और जितनी हमें क्वांटिटी चाहिए उतनी क्वांटिटी में बन रहा है। इसमें जो होता है हमें काफ़ी सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, काफ़ी सारे चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे कि हमें रिसोर्सेज जो है उनका ध्यान रखना पड़ता है, कितनी हमें लेबर चाहिए, मशीन्स कितनी चाहिए और क्या वो सही तरीके से काम कर रही है, कौन-कौन सा मटेरियल चाहिए और क्या वो सही मटेरियल है भी या फिर नहीं, वो चीज़ देखनी पड़ती है। और ओवरऑल हम देखते हैं कि हमारा प्रोडक्शन का जो गोल है वो फुलफिल हो पा रहा है या फिर नहीं, जिसमें हमारी मिनिमम वेस्टेज हो रही है और मैक्सिमम एफिशिएंसी है, मतलब कम वेस्टेज के साथ हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बना पा रहे हैं या फिर नहीं। तो यहाँ पर Production Planning एंड Control में सबसे पहले देखा जाए Production Planning, तो सबसे पहले प्रोडक्ट बनाने से पहले हमें प्लानिंग करनी पड़ती है। तो Production Planning जो होती है वो एक प्रोसेस होती है जिसमें हम देखते हैं हमें प्रोडक्ट क्या बनाना है, कौन सा प्रोडक्ट बनाना है और वो प्रोडक्ट कितना बनाना है, कितनी क्वांटिटी में बनाना है और कब बनाना है। तो इन तीन चीज़ों का ध्यान रखना, व्हाट, हाउ एंड when, मतलब क्या प्रोडक्ट बनाना है और कितना बनाना है और कब तक बनाना है। तो इन चीज़ों का प्लान करते हैं। इसमें हम काफ़ी सारी चीज़ें बनाते हैं, जैसे कि म-, अ, इसका शेड्यूल बनाते हैं प्रोडक्शन का कि हमें, अ, किस टाइम कितनी देर तक क्या चीज़ मैन्युफैक्चर करनी है वो देखना है। हमें देखना है कौन-कौन से हमें रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ेगी और अपना एक प्रोडक्शन का टारगेट सेट करते हैं कि हमें इतना प्रोडक्ट बनाना है और इतनी क्वा-, इतनी क्वांटिटी में बनाना है, मतलब उसकी क्वालिटी ऐसी होनी चाहिए। मतलब हम अभी प्रोडक्शन नहीं कर रहे, सिर्फ प्लान कर रहे हैं क्या चीज़ें कैसे होगी।
प्रोडक्शन कंट्रोल में क्या होता है, हमारी प्रोडक्शन शुरू हो जाती है, जैसा हमने प्लान बनाया उसके अकॉर्डिंग हम प्रोडक्शन को शुरू कर देते हैं। और फिर प्रोडक्शन कंट्रोल जो होता है वो एक प्रोसेस होती है जिसमें हम मॉनिटर करते हैं, जिसमें हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं कि प्रोडक्शन हमारी वैसी हो रही है या फिर नहीं जैसे हमने प्लान करी थी। अगर आपको दिख रहा है सब कुछ स्मूथली चल रहा है तो अच्छी बात है प्लान के अकॉर्डिंग, अगर नहीं चल रहा है तो हम देखेंगे क्या कमी है, क्या प्रॉब्लम आ रही है जिसकी वजह से हमारी प्रोडक्शन वैसी नहीं हो रही है जैसे हमने प्लान करी थी। तो उसके अकॉर्डिंग हम उसमें चेंजेस करेंगे, उसको सही करेंगे, फिक्स करेंगे और चीज़ें को वैसे करना चाहेंगे जैसा हमारा प्लान था। तो यहाँ पर काफ़ी सारी इन्वेस्टिगेशन करते हैं हम, फिर उसका रिजोल्यूशन निकालते हैं, उसको सॉल्व करते हैं। तो Production Planning दोनों जो है हमारी काफ़ी हेल्प करती है, हमारा रिसोर्सेज का कम से कम यूज़ हो और मिनिमम वेस्टेज हो और हमारी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ हो पाए, जिससे अल्टीमेटली हमारा प्रॉफिट इंक्रीज़ होता है। तो मेन ऑब्जेक्टिव जो होते हैं PPC के वो होता है कि हमारा टारगेट पूरा हो पाए, जितना हमने टारगेट सेट करा है वो हमारा पूरा हो जाए। तो अगर प्लानिंग अच्छी है और कंट्रोल अच्छा है तो हम अपने टारगेट को कंप्लीट कर सकते हैं। रिसोर्सेज का ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइज कर पाए, वो हमें हमारा ऑब्जेक्टिव होता है PPC का। और टाइमली डिलीवर हो जाए हमारा प्रोडक्ट, ये एक ऑब्जेक्टिव होता है। और प्रोडक्शन कॉस्ट रिड्यूस करना हमारा ऑब्जेक्टिव है। और क्वालिटी कंट्रोल हमारा ऑब्जेक्टिव है। क्वालिटी जैसे हमने देखी है, प्लान करी है, वैसी हम उसको बना पा रहे हैं या फिर नहीं, वो देखना है। और मिनिमाइज़ करना है डाउन टाइम, हमारी मशीन वगैरह खाली नहीं रहनी चाहिए, तो वो चीज़ हम देखते हैं। और हमारे कस्टमर का सेटिस्फेक्शन इंक्रीज़ होना चाहिए और प्रोडक्शन की एफिशिएंसी इंक्रीज़ होनी चाहिए और कंटिन्यूसली इम्प्रूवमेंट जो हमारे प्रोडक्शन प्रोसेस है उसमें होता रहना चाहिए। कंटिन्यूसली हम उसमें इम्प्रूवमेंट करते रहें। जैसे कि हमारा जो प्रो, Production कंट्रोल था उसमें हम इस तरह की इन्वेस्टिगेशन वगैरह करते हैं जिससे हमें पता रहता है कहाँ पर इम्प्रूवमेंट के चांसेस है, तो इससे ओवरऑल हमारी प्रोडक्शन भी इम्प्रूव होती है, उसकी क्वालिटी क्वांटिटी सब कुछ। अब देखते हैं कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं PPC के। तो यहाँ पर टोटल 6 स्टेप्स होते हैं। शुरू के जो 4 स्टेप्स है ना, वो हमारा प्लानिंग, Production Planning का हमारे ये 4 स्टेप, नशे में हो गया मैं तो, मैं यार नींद में बना रहा हूँ ये वीडियो, मतलब इसकी अगली यूनिट जो है मैं सुबह में बनाऊंगा, ये मैं रात में बना रहा हूँ, इसलिए थोड़ा मतलब समझ रहा हूँ ना। मतलब PPC के 6 स्टेप्स होते हैं। शुरू के जो 4 स्टेप्स है ना वो Production Planning के स्टेप्स और लास्ट के 2 स्टेप्स जो है वो प्रोडक्शन कंट्रोल के स्टेप्स हैं। तो सबसे पहला स्टेप होता है प्लानिंग। देखो हमें जो प्रोडक्ट बनाना है सबसे पहले हम प्लान करते हैं, पूरा प्लान बनाते हैं कि हमें जो है मार्केट में क्या डिमांड है और आगे क्या-क्या ज़रूरत हो सकती है, फोरकास्ट करते हैं सेल्स की। तो उसके हिसाब से हम पूरा लिखते हैं, पूरा डॉक्यूमेंट बनाते हैं, सब कुछ देखते हैं कि कितनी क्वांटिटी की हमें ज़रूरत पड़ेगी बनाने के लिए, कौन सा प्रोडक्ट बनाना है, कितनी क्वांटिटी बनानी है और हमें जो है प्रोडक्शन, हमारे प्रोडक्शन कैपेसिटी कितनी है हमारे पास और हमारे पास कितने रिसोर्सेज अवेलेबल है, कितना रिसोर्स अवेलेबल है हमारे पास और बाकी जो फैक्टर्स है जो प्रोडक्शन बनाने के लिए ज़रूरत होगी उनकी, वो हमारे पास कितना है। तो सब कुछ प्लान करते हैं कितना हमें चाहिए और हमारे पास क्या-क्या रिसोर्सेज है जो हम उसको यूज़ करके बना सकें। उसके बाद होता है राउटिंग। तो इसमें पूरा हम पूरा रास्ता देखते हैं हमें अब इस प्रोडक्ट प्रोडक्ट को कैसे बनाना है। अभी सब हमारे प्लानिंग का प्रोसेस चल रहा है, अभी मैन्युफैक्चरिंग हम नहीं कर रहे हैं, प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, अभी सिर्फ हम देख रहे हैं क्या-क्या चीज़ें हमें कैसे करनी है, पूरा प्लान कर रहे हैं। तो यहाँ पर राउटिंग में जो है पूरा हम देखते हैं कि कौन-कौन से हमारे ऑपरेशंस होंगे, कौन-कौन से सीक्वेंस ऑफ ऑपरेशंस होंगे और कितनी देर तक वो चलेंगे, कितने हमें ऑपरेशंस में इस प्रोडक्शन को डिवाइड करना है। तो यहाँ पर हम आ, उसके अकॉर्डिंग जो है ऑपरेशंस के अकॉर्डिंग जो है चेक करते हैं कि हमारे पास मशीन कौन-कौन सी है और कौन-कौन सी की ज़रूरत पड़ेगी, क्या-क्या इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी हमें हर ऑपरेशन में। मान लो हमने ये मैन्युफैक्चर करने के लिए देखा तो हमें देखा ये आ, इसमें हमें चार ऑपरेशंस की ज़रूरत पड़ेगी, चार स्टेप्स होंगे इसको बनाने के लिए। तो एक स्टेप में हमें कौन-कौन से इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, कौन-कौन सी मशीन की ज़रूरत पड़ेगी, वो हम देखेंगे। फिर हम उसी के अकॉर्डिंग देखेंगे कि किस सीक्वेंस में करना है, कौन सा ऑपरेशन कब करना है, कौन सा ऑपरेशन किसके बाद करना है, तो ये चीज़ देखेंगे। उसके बाद है शेड्यूलिंग। अब हम जो है इसमें देखते हैं कि आ, कौन सा जो हमारा ऑपरेशन है वो कितनी देर तक होगा, उसका स्टार्ट टाइम क्या होगा, एंड टाइम क्या होगा, हमारे रिसोर्सेज के अकॉर्डिंग, मतलब जितना हमारे पास रिसोर्सेज है उसके अकॉर्डिंग हम हर ऑपरेशन का एक टाइम टेबल बनाएंगे, एक शेड्यूल बनाएंगे कि इस टाइम से इस टाइम तक हम इसको करेंगे। इसमें गैंट चार्ट का यूज़ करते हैं, जैसा आपने ऑपरेटिंग सिस्टम में शेड्यूलिंग देखा था, तो इस तरह से हम इस तरह से शेड्यूलिंग करते हैं कि हमारे रिसोर्सेज का मैक्सिमम यूज़ हो पाए, ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ हो पाए। मान लो इसको बनाने के लिए हमें चार ऑपरेशन ज़रूरत ऑपरेशंस की ज़रूरत पड़ेगी। एक में जो है ये बॉटल बनेगी, दूसरे में जो है सॉल्यूशन बनेगा, चौथी तीसरी में जो है सॉल्यूशन को इस बॉटल में भरना है और फोर्थ में जो है इसकी पैकिंग करनी है। तो हम जो है इसी के अकॉर्डिंग करेंगे कि शेड्यूलिंग में कि भाई आज सुबह के 9 से 10 बजे तक हम इसकी बॉटल मैन्युफैक्चर करेंगे, फिर उसके बाद हम सॉल्यूशन बनाएंगे, फिर उसके बाद हम दोपहर से इसको फिलिंग करेंगे। इस तरह से शेड्यूलिंग पूरा टाइम टेबल बनता है और टाइम उतना ही दिया जाता है ऑपरेशन को जितना हमारे पास रिसोर्सेज है और जितना रिक्वायर्ड। अब ऐसा नहीं है कि हमने आ, सुबह 9 बजे से लेके शाम के 6 बजे तक इसकी बॉटल ही मैन्युफैक्चर करे जा रहे हैं। अब बॉटल इतनी सारी हो गई और फिर बाद में हम एक घंटा सिर्फ सॉल्यूशन बनाने के लिए दे रहे हैं। तो इस तरह से सब कुछ मैनेज करने के बाद टाइम टेबल बनाया जाता है कि हमारे पास जितनी मशीन है, अगर हमारे पास मशीन कम है तो उसको हम ज़्यादा टाइम देंगे उस ऑपरेशन को। अगर हमारे पास किसी ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए मशीन रिसोर्सेज काफ़ी ज़्यादा है, सॉरी कम है, तो हम उसको ज़्यादा टाइम देंगे। अगर कम है रिसोर्सेज तो उसको हम मैंने कंफ्यूज कर दिया, अगर रिसोर्सेज कम है तो हम उसको ज़्यादा टाइम देंगे और रिसोर्सेज ज़्यादा है तो उसको कम टाइम देंगे। उसके बाद आता है लोडिंग। इसके बाद जो होता है हम फाइनली लोड दे देते हैं किस मशीन को क्या काम करना है और किस लेबर को क्या काम करना है। अब ओवरलोड नहीं होनी चाहिए कोई चीज़, ना ही अंडरलोड होनी चाहिए। तो हमें इस तरह से मशीन को, मशीन पर लोड सेट करना है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइज कर पाए, मैक्सिमम कैपेसिटी उसकी यूज़ कर पाए, मैक्सिमम हम थ्रूपुट निकाल पाए, तो जितना हमारा टारगेट है वो हमारा फुलफिल हो पाए। मतलब लोडिंग का मतलब ये है कि हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट मशीन है, अब उस मशीन पर कितना लोड देना है, उसको कितना काम करना है, वो हम यहाँ पर डिसाइड करते हैं। किस लेबर को कितना काम करना है वो डिसाइड करते हैं। अब ऐसा नहीं है कि हम ना हमारे पास जो लेबर थी हमने कुछ लेबर को बहुत ज़्यादा काम दे दिया, बहुत ही ज़्यादा, और कुछ लेबर जो है उसको इतना कम काम दे दिया कि भाई वो काम कर आराम से बैठ के थोड़ा आराम भी कर लेती है, थोड़ी बहुत रील्स भी देख लेती है, फिर बाद में उसको और काम आता है, फिर वो काम करता है। और एक लेबर को आपने इतना काम दे दिया कि भाई वो काम करे ही जा रहा है, सांस लेने की उसे फुर्सत नहीं है। और इस तरह से हमें लोडिंग जो है हिसाब से करनी है, किसको क्या काम करना है, कितनी देर तक करना है, तो लोड हमें डिवाइड करना होगा। इसी तरह मशीन पर करना है कि आपने किसी मशीन पर इतना काम दे दिया कि भाई वो इतनी चल रही है, इतनी चल रही है कि वो गर्म होने लगी और इतनी गर्म होने लगी वो बीच-बीच में बंद भी पड़ रही है, और कुछ मशीन आपकी थोड़ा-थोड़ा काम कर रही है। तो इस तरह से लोडिंग का ध्यान रखना है। अब इसके बाद जो होता है वो होता है हमारा प्रोडक्शन कंट्रोल के स्टेप्स। ये जो लास्ट के दो स्टेप्स है ना वो हमारा प्रोडक्शन कंट्रोल। तो यहाँ उससे पहले जो चार स्टेप्स देखे ना आपने वो थे सिर्फ प्लानिंग के, प्लान, अ, हमारा Production Planning का पार्ट था। अब रियल में हम प्रोडक्शन शुरू करेंगे, अब हमारा जो है मैदान में आएगा प्रोडक्ट बनने के लिए। तो इसके लिए सिक्स्थ स्टेप है डिस्पैचिंग। तो इस स्टेप में क्या होता है, हमारा जो, अ, प्रोडक्ट बनना है वो, अ, यहाँ पर बनने के लिए आता है। तो जो जो हमने प्लान बनाया था ना ऊपर, जो चार स्टेप्स थे आपके, शेड्यूलिंग का स्टेप हुआ था आपका और आपका लोडिंग का हुआ था, तो उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर पूरे इंस्ट्रक्शन देते हैं मशीन को और ऑपरेटर्स को कि भाई देखो ये ये हमारा प्लान है, इस मशीन को इतना काम करना है और ये हमारा टाइम टेबल है, इसके अकॉर्डिंग चीज़ें करनी है। तो यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग चीज़ें होनी शुरू हो जाती है, चीज़ें बननी शुरू हो जाती है। अब लास्ट स्टेप होता है फॉलो अप, मतलब जिसमें हम इंस्पेक्शन करते हैं और करेक्शन करते हैं। तो फाइनल स्टेप होता है PPC का। इसमें क्या होता है, हम मॉनिटर करते हैं पूरी प्रोडक्शन प्रोसेस को, हम चेक करते हैं जो हमने ऊपर प्लान बनाया था ना, चार जो हमारे प्लान थे, शेड्यूलिंग जो हमने करी थी, लोडिंग जो करी थी हमने, और ये सब चीज़ें उसके अकॉर्डिंग चल रही है या फिर नहीं। अगर आपको लगता है कि भाई कुछ चीज़ गड़बड़ हो रही है, हमने देखा कि यार ये तो मशीन कुछ ज़्यादा ही गर्म हो रही है, मतलब हमने इसको ज़्यादा लोड दे दिया, ओवरलोड हो गई है मशीन, तो हमें उसको कम करना पड़ेगा। इस तरह से हम देखेंगे जो हमने प्लान करा था चार स्टेप्स में सब कुछ उसके अकॉर्डिंग चल रहा है या फिर नहीं। अगर आपको लगता है नहीं चल रहा उसके अकॉर्डिंग, तो आप ढूंढो वो क्यों नहीं चल रहा है, उसको आप करेक्ट करो, उसको सही करो। अगर आपको लगता है कि कोई मशीन ज़्यादा वर्क कर रही है, ज़्यादा गर्म हो रही है ओवरलोड की वजह से, तो उसका लोड कम कर दो और बाकी मशीन ऐड कर दो, या फिर बाकी मशीन पर उसका लोड डिवाइड कर दो। तो उस तरह से हमें देखना है कि अगर कुछ प्रॉब्लम है, कुछ दिक्कत है तो उसको इंस्पेक्ट करके उसको करेक्ट करो, उसको ठीक करो। तो ये हमारी यूनिट कंप्लीट हो गई और अब इसके बाद जो है यूनिट फिफ्थ उसमें मिलता है। तब तक के लिए हाँ, बाय, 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 बाय।